Hello guys, this is Sunny Gulve और आज हम बात करने वाले हैं क्लासिकल मॉडल के अंदर एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड के बारे में। ये एक बहुत लेंथी मॉडल है, इसको हम दो से तीन लेक्चर में कवर करेंगे, बट आज उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे और उसके पीछे जितनी भी थियरीज काम करती हैं उसमें से एक थियरी देखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कॉम्पिटिटिव मार्केट के अंदर डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व शो किया है। तो ये समझा समझाने से पहले अगर आपको डिमांड सप्लाई का बेसिक इक्विलिब्रियम क्या होता है, इलास्टिसिटी क्या होता है, ये सब अगर आपको पता नहीं है तो मैंने ऑलरेडी तीन वीडियोस इसके पहले बना बनाए हुए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके उनको देख सकते हैं, जिससे आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आप देखेंगे मैंने लिखा है कॉम्पिटिटिव मार्केट। तो कॉम्पिटिटिव मार्केट क्या होता है? वो एक ऐसा मार्केट है जिसके अंदर लार्ज नंबर ऑफ़ बायर्स हैं और लार्ज नंबर ऑफ़ सेलर्स हैं, ठीक है। और उसके अंदर कोई भी एक सिंगल बायर या सिंगल सेलर मार्केट को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, डोमिनेट नहीं कर सकता, ठीक है। मार्केट ने जो प्राइस डिसाइड की है उसी प्राइस पे सारे बायर्स को और सारे सेलर्स को ट्रांजैक्शन करना होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल कोई एक प्रोडक्ट है जिसकी मार्केट प्राइस हंड्रेड रुपीज़ है और उसका जो मार्केट स्ट्रक्चर है वो कॉम्पिटिटिव है, ठीक है। इसका मतलब बहुत सारे सेलर्स हैं, बहुत सारे बायर्स हैं। अब मान लो कोई एक नया सेलर आता है मार्केट में जो कि वो प्रोडक्ट जो सौ रुपये का है वो एक सौ दस में बेच रहा है, तो क्या उसके यहाँ कोई ख़रीदने जाएगा? नहीं। क्यों? क्योंकि कॉम्पिटिटिव मार्केट का एक फ़ीचर ये भी है कि यहाँ पे प्रोडक्ट्स जो हैं वो होमोजीनियस अज्यूम किए जाते हैं। होमोजीनियस मतलब जितने भी सेलर हैं मार्केट में उनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो सेम है, किसी किसी में भी कोई भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अगर वो डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट बेच रहा है तो शायद ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकता है, बट कॉम्पिटिटिव मार्केट में एक अजम्पशन ये है कि सारे प्रोडक्ट सेम है, ठीक है, उन, उनका स्पेसिफिकेशन सेम है। तो इसका मतलब अगर कोई नया सेलर मार्केट में आया है और वो सौ के बदले 110 प्राइस पे वो बेचना चाह रहा है तो उसके यहाँ कोई भी ख़रीदने नहीं जाएगा। तो फाइनली उसको उसका प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो मार्केट के प्राइस पे लेके ही आना पड़ेगा, ठीक है। और उसी तरीके से अगर कोई ऐसा बायर है जो कि मार्केट प्राइस से कम में ख़रीदना चाह रहा है, ठीक है, और मान लो कोई सेलर रेडी हो गया, मान लो सौ रुपये का मार्केट प्राइस है प्रोडक्ट का, कोई बायर नाइन्टी रुपीज़ में मांग रहा है और जो सेलर है वो उसको नाइन्टी रुपीज़ में दे रहा है, तो सबसे पहली बात तो ये नहीं हो पाएगा क्योंकि एक कॉम्पिटिटिव जब मार्केट होता है तब उसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन्स बहुत ही कम होते हैं क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो पहली बात तो सेलर ही उसको कम प्राइस में नहीं दे पाएगा, पर अगर वो अगर दे भी रहा है तो बाकी सारे सेलर्स मिलके वो जो एक पर्टिकुलर सेलर है जो कम प्राइस में बेच रहा है उसको मार्केट से बाहर निकालने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो इसी वजह से कॉम्पिटिटिव मार्केट के अंदर जो प्राइस होता है वो कोई एक इंडिविजुअल बायर या इंडिविजुअल सेलर इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। मार्केट ने एज अ होल जो प्राइस डिसाइड किया है उसी प्राइस पे सारी क्वांटिटीज़ खरीदी और बेची जाएगी, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि ये जो डिमांड कर्व है वो नेगेटिवली स्लोप्ड है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जैसे जैसे प्राइस कम होते जाएंगे, मतलब कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है जिसका प्राइस कम हो रहा है धीरे धीरे, तो लोग उसकी ज़्यादा क्वांटिटी खरीद पाएंगे, क्योंकि हायर प्राइस पे कुछ लोग ऐसे होंगे मार्केट में जो प्रोडक्ट नहीं खरीद पाएंगे, ठीक है, या तो उस प्रोडक्ट के लिए इतना प्राइस नहीं देना चाह रहे होंगे। पर अगर उसका प्राइस कम हो रहा है तो फिर जो पहले नहीं खरीद पा रहे थे या नहीं खरीदना चाहते थे वो भी अब खरीदेंगे, ठीक है। तो जैसे जैसे प्राइस कम होगा वैसे वैसे क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ती जाएगी और इस वजह से प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में इन्वर्स रिलेशनशिप होता है और इसी वजह से डिमांड कर्व जो है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग है। नाउ आप देख सकते हैं सप्लाई कर्व जो है वो पॉजिटिवली स्लोप्ड है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये सप्लाई कर्व किसके द्वारा बनता है? सेलर्स के द्वारा। अब सेलर्स के लिए प्राइस जो है वो जितना ज़्यादा हो उतना अच्छा। कुछ फर्म्स ऐसे होते हैं जो जिनका कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहता है तो वो लोग कम प्राइस पे चीज़ें नहीं बेचना चाहते, ठीक है, या तो फिर नहीं बेच सकते क्योंकि उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा, है ना। पर कुछ फर्म्स ऐसे होते हैं जिनका कॉस्ट बहुत लो होता है, प्रोडक्शन कॉस्ट, तो वो कम प्राइस पे भी कुछ क्वांटिटीज़ बेचना चाहेंगे या बेच पाएंगे। तो जैसे कंज्यूमर के साइड से होता है वैसे ही प्रोड्यूसर्स या सेलर्स के साइड से भी होता है। जैसे जैसे प्राइसेस बढ़ते जाएंगे मार्केट में, कुछ हाई कॉस्ट फर्म ऐसी होगी जो पहले नहीं बेच रही थी क्वांटिटीज़ या नहीं बेचना चाहती थी, वो भी अब बेचना शुरू कर देगी, ठीक है। तो जैसे जैसे प्राइस बढ़ते जाएंगे लोगों को प्रॉफिट मार्जिन दिखते जाएगा, वैसे वैसे ये सप्लायर्स या प्रोड्यूसर्स जो क्वांटिटी सेल कर रहे हैं मार्केट में, बेच रहे हैं, वो भी बढ़ाते जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि प्राइस और क्वांटिटी सोल्ड उसके अंदर डायरेक्ट रिलेशनशिप है। जैसे जैसे प्राइस बढ़ती जाएगी सेलर्स को मोटिवेशन मिलते जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करने का और उसको सेल करने का।
ठीक है। तो सप्लाई कर्व कैसा होगा? पॉजिटिवली स्लोप्ड होगा। अब ये दोनों कर्व जहाँ पे इंटरसेक्ट होते हैं उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। मतलब ये पॉइंट ऐसा है जहाँ पे कुछ बायर्स और कुछ सेलर्स ने अग्री किया है कि हम इस पॉइंट पे जो भी क्वांटिटी आएगी और जो भी प्राइस आएगा उतनी क्वांटिटी खरीदे या बेचेंगे और उसी प्राइस पे ट्रांजैक्शन करेंगे। ठीक है, तो ये पी स्टार है आपका इक्विलिब्रियम प्राइस और क्यू स्टार है इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। अब जब हम माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं तो ये पी स्टार को हम बोलेंगे मार्केट प्राइस और क्यू स्टार को हम बोलेंगे क्वांटिटी बॉट एंड सोल्ड। पर जब हम मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो मैक्रो इकोनॉमिक में, मैक्रो इकोनॉमिक्स में पूरी कंट्री की क्वांटिटी और प्राइस की बात चल रही है, उसके अंदर कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की बात नहीं चल रही है, है ना। तो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे जो क्वांटिटी लिखा है उसके बदले हम क्या बोलेंगे? आउटपुट या फिर जीडीपी, क्योंकि पूरी कंट्री में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज बने हैं, जितनी भी उसकी क्वांटिटी प्रोड्यूस हुई है, उसको अगर एग्रीगेट कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा? पूरी इकोनॉमी का आउटपुट या फिर उसको हम जीडीपी भी बोलते हैं। और वाई एक्सिस पे प्राइस के बदले हम क्या लिखेंगे? यहाँ पे एक्चुअली मैंने लिख नहीं पाया हूँ, यहाँ पे प्राइस लेवल आएगा। ठीक है, तो अगर माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात चल रही है तो यहाँ पे वाई एक्सिस पे मार्केट प्राइस आएगा, बट जब पूरे इकोनॉमी की बात चल रही है तो उसमें तो कितने सारे गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं, हर एक का प्राइस अलग होता है, तो उसमें आप कोई पर्टिकुलर प्राइस नहीं लिख सकते, आपको प्राइस का लेवल लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में यहाँ पे प्राइस एंड क्वांटिटी आएगा जो कि मार्केट का होगा, बट मैक्रो इकोनॉमिक्स में वाई एक्सिस पे आएगा प्राइस लेवल और एक्स एक्सिस पे आएगा आउटपुट या फिर जीडीपी। अब हम बात करते हैं क्लासिकल मॉडल की। तो ये क्लासिकल मॉडल का एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई कर्व है। मैंने लास्ट लेक्चर में ही बताया था कि वैसे जनरली डिमांड और सप्लाई बोला जाता है, बट मैक्रो इकोनॉमिक्स में हम क्या बोलेंगे? डिमांड के बदले एग्रीगेट डिमांड और सप्लाई के बदले एग्रीगेट सप्लाई। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एग्रीगेट डिमांड कर्व है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग ही है, जो कि हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा। बट एग्रीगेट सप्लाई कर्व जो है वो पॉजिटिवली स्लोप नहीं है, वो कम्प्लीटली वर्टिकल है। ठीक है, और जैसे कि मैंने अभी बताया था, हमने एक्स एक्सिस पे क्या लिया है, जीडीपी लिया है, और वाई एक्सिस पे हमने लिया है प्राइस लेवल।
तो ये है क्लासिकल मॉडल का फाइनल ग्राफ। हमें इसको डिराइव करना है, हमें ये प्रूव करना है कि क्लासिकल मॉडल जो है उसके अंदर एग्रीगेट डिमांड डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों है और एग्रीगेट सप्लाई पॉजिटिवली स्लोप्ड या अपवर्ड स्लोपिंग के बदले ऐसा कम्प्लीटली वर्टिकल क्यों है। ठीक है, तो वो क्लासिकल मॉडल पूरा डेवलप करने के लिए हमें इतनी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी। सबसे पहले है प्रोडक्शन थियरी, उसके बाद है लेबर मार्केट। लेबर मार्केट में भी दो अलग-अलग थियरीज आपको देखनी पड़ेगी, एक है लेबर सप्लाई और दूसरा है लेबर डिमांड। जब आप लेबर सप्लाई और लेबर डिमांड को कंबाइन करेंगे तो आपको लेबर मार्केट मिलेगा, उसका एक ग्राफ मिलेगा। और फिर लेबर मार्केट और प्रोडक्शन थियरी, इन दोनों का ग्राफ जब आप कंबाइन करेंगे तो आपको ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व जो है, जो हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कम्प्लीटली वर्टिकल है, वो ऐसा क्यों है वो हमें देखने को मिलेगा। On the other side quantity theory of money आपको हेल्प करेगी एग्रीगेट डिमांड समझने में। कौन सा एग्रीगेट डिमांड? क्लासिकल मॉडल का। ठीक है, और जब हम ये दोनों डिराइव कर लेंगे तो उसके बाद हमें पूरा क्लासिकल मॉडल मिल जाएगा। तो ये सारी थियरीज में से सबसे पहली थियरी जो है वो हम आज देखेंगे और वो है प्रोडक्शन थियरी। तो सबसे पहले प्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए इकोनॉमी में उसको बोलते हैं। उसका दूसरा नाम है आउटपुट, और उसको हम, अ, मैक्रो इकोनॉमिक्स में वाई से डिनोट करते हैं। और ये जो भी आउटपुट इकोनॉमी में प्रोड्यूस हो रहा है उसके लिए मेनली दो चीज़ें लगती हैं, एक होता है कैपिटल और दूसरा है लेबर। मतलब अगर कोई भी कंपनी है जिसको प्रोडक्शन शुरू करना है तो उसको लैंड लेना होगा, बिल्डिंग लेना होगा, मशीनरी लेना होगा, स्टॉक खरीदना होगा। तो ये सब चीज़ों के लिए उन कंपनी को क्या लगेगा? कंपनी को लगेगा कैपिटल। ठीक है, कैपिटल मतलब पैसा जो कि इन्वेस्ट होगा, तो उसके बाद असेट्स क्रिएट होंगे, कुछ फिक्स असेट होंगे और कुछ करंट असेट्स होंगे। ठीक है, स्टॉक वगैरह जो है वो करंट में आएगा और लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी ये सब फिक्स असेट में आएगा। बट बेसिकली कैपिटल इन्वेस्ट करने के बाद कंपनी कुछ असेट्स क्रिएट करेंगी, बट फाइनल प्रोडक्शन चालू करने के लिए कंपनी को क्या लगेगा? लेबर। तो ऐसा बोल सकते हैं कि प्रोडक्शन या फिर आउटपुट जो है वो इन दोनों का फंक्शन है। मतलब Y is equal to F K comma N, K मतलब कैपिटल और N मतलब लेबर। Y इन दोनों चीज़ों पे डिपेंड करता है।
तो ये मैंने मैथमेटिकल फॉर्म में उसको दर्शाया है। पर यहाँ पे एक अजम्पशन है इस थियरी का, और वो ये है कि शॉर्ट रन के अंदर, शॉर्ट रन मतलब जनरली हम एक साल का पीरियड मानते हैं, और उस एक साल के पीरियड के अंदर हम जनरली ये कैपिटल जो है उसको हम कांस्टेंट मानते हैं या गिवन मानते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर कोई कंपनी आज शुरू हुई है तो वो क्या करेगी, सबसे पहले लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी ये सब बनाएगी, उसके बाद लेबर हायर करके प्रोडक्शन शुरू करेगी, ठीक है। और उस कंपनी की कोई एक प्रोडक्शन की कैपेसिटी होगी कि वो साल में इतना प्रोड्यूस कर सकती है और इतना बेच सकती है। तो मान लो यही कंपनी को छः महीने के बाद अगर दूसरा सेम ऐसा ही प्लांट शुरू करना है तो क्या वो कर सकती है? चांसेस बहुत कम है। क्यों? क्योंकि ये प्रोडक्शन चालू करके माल बेच के प्रॉफिट कमाना वही बहुत मुश्किल है, और इतना प्रॉफिट कमाना कि सेम दूसरा प्लांट डाल सके उसमें बहुत टाइम जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो कंपनी को ये जो दूसरा प्लांट डालना है उसके लिए क्या चाहिए होगा, कैपिटल चाहिए होगा, और वो कैपिटल इतना जल्दी नहीं आ जाएगा, उसको कम से कम दो तीन या चार पाँच साल लग सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आज के तारीख में कंपनी ने जो प्लांट डाला है, है ना, वो उसका इन्वेस्टमेंट है, और उस इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी ने क्या किया है, कैपिटल डाला है आज की तारीख में, है ना। अब मान लो उसको ये डबल करना है, मतलब दूसरा ये प्लांट डालना है, तो कितना सारा कैपिटल चाहिए होगा, तो वो कैपिटल उसको छः महीने या एक साल में नहीं मिलने वाला है। चार पाँच साल का वो प्रॉफिट इकट्ठा करेगी तब जाके उसको इतना कैपिटल मिलेगा कि वो कंपनी दूसरा प्लांट डाल सके, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये अगर एक साल के पीरियड की हम बात करें तो इसके अंदर अभी जो ये कैपिटल इन्वेस्ट किया है वो तो वैसा ही रहने वाला है, लैंड डबल नहीं होगी, बिल्डिंग डबल नहीं होगी, मशीनरी डबल नहीं होगी, मतलब जो भी पैसा डाला है, जो भी इन्वेस्टमेंट किया है, वो ये पूरे एक साल के लिए वो सेम ही रहने वाला है, है ना। तो ये शॉर्ट रन के अंदर ये अज्यूम किया जाता है कि कैपिटल कांस्टेंट रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि उसको चेंज होने में काफ़ी टाइम लगता है। बट लेबर चेंज हो सकता है, वो इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो फंक्शन हमने लिखा है y is a function of capital and labour, तो इसमें से अगर कैपिटल कांस्टेंट हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ, अब आउटपुट सिर्फ एक चीज़ पे डिपेंड करता है और वो है लेबर, है ना। लेबर वेरिएबल है शॉर्ट रन में भी, तो उसको चेंज करेंगे तो उससे आउटपुट चेंज होगा। तो यही रिलेशन हमने ग्राफ के फॉर्म में यहाँ पे दर्शाया है। यहाँ पे देख सकते हैं एक्स एक्सिस पे मैंने लिया है लेबर और वाई एक्सिस पे लिया है मैंने आउटपुट।
और ये जो कर्व है एस शेप में जो दिख रहा है, वो आउटपुट और लेबर के बीच का रिलेशन है। अब यहाँ पे ये कर्व जो है वो ये एस शेप का क्यों है? जनरली लोगों को क्या लगता है कि अगर एक लेबर हायर किया और उसने 10 यूनिट्स प्रोड्यूस किए तो दो हायर करेंगे तो 20 होंगे, तीन हायर करेंगे तो 30 होंगे, 10 हायर करेंगे तो 100 होंगे। तो इसका मतलब ये रिलेशनशिप जो है वो तो लीनियर होना चाहिए, है ना? पर ऐसा नहीं है। ये एस शेप का एक रीज़न है और उस रीज़न के लिए आपको एक टर्म समझना पड़ेगा, वो है रिटर्न्स टू स्केल। ठीक है, रिटर्न्स टू स्केल मतलब आप इनिशियल लेवल पे जब किसी लेबर को हायर करते हो, तो मान लो एक कंपनी है जिसने नया नया प्रोडक्शन शुरू किया और पहला ही लेबर हायर किया, है ना? तो अब वो पहला लेबर जो है उसके पास कितना सारा काम है करने के लिए, है ना? पूरा प्लांट उसको संभालना है, तो वो सब जगह पहुँच नहीं पाएगा और इतना आउटपुट नहीं दे पाएगा। ठीक है, तो कंपनी क्या करती है, दूसरा लेबर हायर करती है। अब इससे इफ़ेक्ट क्या हुआ? सबसे पहला तो पहला जो लेबर था उसका जो लोड था वो आधा हो गया। इसका मतलब अब वो अच्छे से काम कर सकता है, उसकी जो एफिशिएंसी है, पहले मान लो उसके पास, उसके सिर में प्रेशर बहुत था, तो उस प्रेशर के अंदर ही वो अपना जो आ, काम है वो अच्छे से नहीं कर पा रहा था। ठीक है, बट अब दूसरा लेबर आने से उसका लोड आधा हो गया, तो अब वो अच्छे से फोकस करके काम कर सकता है, तो उसकी एफिशिएंसी भी बढ़ेगी। ठीक है, तो ये दूसरा लेबर हायर होने से क्या हुआ, मान लो पहला लेबर जो है वो दस यूनिट प्रोड्यूस करता था, है ना, तो दूसरा लेबर आने से ऐसा नहीं होगा कि बीस यूनिट प्रोड्यूस होंगे, ऐसा हो सकता है कि पच्चीस यूनिट प्रोड्यूस हो। क्यों? क्योंकि दूसरा लेबर आने की वजह से पहले की भी एफिशिएंसी बढ़ गई। ठीक है, और दूसरे की दूसरा आने से भी उसकी एफिशिएंसी बढ़ गई क्योंकि उसको पहले वाले की हेल्प मिल रही है। ठीक है, तो ये जो लीनियर रिलेशनशिप है वो इसमें काम नहीं करेगा। ठीक है, तो मान लो पहला लेबर था उसने दस यूनिट प्रोड्यूस किए, दूसरा आने के बाद टोटल यूनिट जो है वो पंद्रह बढ़े, मतलब दो लेबर पे बीस यूनिट नहीं पच्चीस यूनिट मिले, है ना। तो जब इनिशियली लेबर हायर कंपनी करती है तो उनको इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल मिलते हैं, है ना। मतलब जितना वो लेबर बढ़ा रही है आउटपुट उस प्रपोर्शन में नहीं बढ़ रहा है, उससे भी ज़्यादा रेट से बढ़ रहा है, है ना। तो इसको बोलते हैं इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल। ठीक है, पर अब क्या होगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसमें मान लो एक दो तीन चार पाँच करके दस लेबर तक कंपनी ने हायर कर लिए, ठीक है, और अभी प्रोडक्शन बहुत अच्छे अच्छे से चल रहा है और हर एक का आउटपुट बहुत अच्छा मिल रहा है।
पर मान लो दस से कंपनी ने बारह लेबर कर दिए, है ना, तो अब इससे क्या होगा, कई बार ऐसा होगा कि कोई एक प्रोडक्शन लाइन चल रही है जिसके अंदर लेबर काम कर रहा है, है ना, पहले दस काम कर रहे थे तो कोई एक दूसरे के रास्ते में नहीं आ रहा था, पर मान लो दस से बारह हो गए, तो अब ये जो दो लेबर हैं वो भी अपना कोई काम कर रहे होंगे तो एक दूसरे के वो रास्ते में आ रहे होंगे, ठीक है, या तो अननेसेसरीली वो जगह रोक रहे होंगे, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होगा, ये दो नए लेबर आने की वजह से पहले जो दस थे, है ना, उनका काम भी बढ़ गया है और उनकी एफिशिएंसी जो है वो कम हो गई है, ठीक है। इसका एक सिंपल एग्जांपल दूँ तो अगर कोई एक फार्म है तो उसके अंदर दो लोग से पूरा फार्म में काम हो सकता है एक खेत में, ठीक है। अगर उसमें तीसरा अगर ऐड कर दिया तो तीसरा क्या करेगा, टोटल जो आउटपुट है उसमें वो डिवाइड बाय थ्री होगा, बट जो प्रोडक्टिविटी है वो ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक लेवल के बाद जब आप लेबर, लेबर बढ़ा रहे हैं तो ओवरऑल एफिशिएंसी जो है वो कम हो रही है, ठीक है। ये आप वो एक सेइंग सुनते हैं ना कि too many cooks spoil the recipe, ठीक है, ऐसा ही कुछ हो जाता है। तो एक पॉइंट के बाद आपको डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल मिलना शुरू हो जाता है। मतलब आपने एक नया लेबर हायर किया, ठीक है, उससे प्रोडक्शन बढ़ तो रहा है बट उस रेट से नहीं बढ़ रहा है जिस रेट से पहले बढ़ रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आप शेप में देखेंगे तो इनिशियल लेवल पे इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल काम कर रहा है, ठीक है। फिर ये सी पॉइंट के बाद डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल काम कर रहा है, और ये पॉइंट डी जो है वो मैक्सिमम प्रोडक्शन पॉइंट है। मतलब ये जो आठ लेबर है कंपनी में, उस लेवल पे कंपनी में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है। अब उसके बाद आप देखिए, अगर नौवां और दसवां लेबर आ रहा है तो प्रोडक्शन बढ़ने के बदले कम हो रहा है। इसका मतलब ये जो खुद का जो काम है वो तो नहीं कर रहे हैं, वो दूसरों का काम बिगाड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये ऐसा रीजन है, डी पॉइंट के बाद वाला जो रीजन है, इसके अंदर तो कोई भी कंपनी काम करना नहीं चाहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये डी पॉइंट के बाद वाला जो एरिया है इसमें कंपनी को क्या मिलेगा, नेगेटिव रिटर्न्स टू स्केल, है ना, जो कि कोई भी कंपनी करना नहीं चाहेगी। तो ये जो हमने पूरा ग्राफ देखा इसको हम टेबल के फॉर्म में देखेंगे। तो सबसे पहले पहला लेबर जब एम्प्लॉय होता है तो वो कितना आउटपुट देता है, टेन।
उसके बाजू में मार्जिनल आउटपुट लिखा हुआ है। मार्जिनल का मतलब होता है एडिशनल या एक्स्ट्रा, है ना। तो ऑब्वियसली पहले कोई लेबर था ही नहीं, पहला लेबर आया उसने दस आउटपुट प्रोड्यूस किया तो एक्स्ट्रा आउटपुट कितना हुआ, एडिशनल आउटपुट टेन, ठीक है। फिर आप देखिए दूसरा जब लेबर आता है तो आउटपुट कितना हो जाता है ट्वेंटी, इसमें भी एडिशनल आउटपुट कितना हुआ टेन, है ना। तो ये पहले जो दो लेबर है उसमें कंपनी को मिल रहा है कांस्टेंट रिटर्न्स टू स्केल, ठीक है। बट आप देखिए जब तीसरा लेबर ऐड हुआ, है ना, तो टोटल आउटपुट कितना हो गया थर्टी फाइव। मतलब अगर लीनियर रिलेशन होता तो यहाँ पे कितना होता थर्टी होता, बट तीसरा लेबर आने से ओवरऑल आउटपुट बढ़ गया है और एडिशनल आउटपुट कितना हुआ तीसरा लेबर आने से पंद्रह ऐड हुआ है, है ना। उसी तरीके से जब चौथा आया तो वो एडिशनल आउटपुट कितना बढ़ा ट्वेंटी और ओवरऑल आउटपुट कितना हुआ फिफ्टी फाइव, है ना। तो ये जो तीसरा और चौथा लेबर आया उसमें एडिशनल लेबर लाने से आउटपुट, अ, जो पहले आ रहा था उससे भी ज़्यादा आ रहा है, तो ये रीजन हो गया तुम्हारा इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल, ठीक है। फिर आप देखिए जब फिफ्थ लेबर आया तो भले ही आउटपुट तो बढ़ा फिफ्टी फाइव टू सेवेंटी हुआ, बट जो एडिशनल आउटपुट है वो कम हो गया। पहले उसके आगे वाला जो लेबर था उससे एडिशनल आउटपुट ट्वेंटी आया था, बट ये फिफ्थ लेबर आने से एडिशनल आउटपुट फिफ्टीन ही हुआ, है ना। उस तरीके से जब सिक्स्थ लेबर आया तो भले ही टोटल आउटपुट बढ़ा है बट एडिशनल आउटपुट कम हुआ, है ना। फिर सेवन्थ लेबर आया तो भले ही टोटल आउटपुट बढ़ा बट एडिशनल आउटपुट कम हुआ। तो ये जो एडिशनल आउटपुट जो कम होते जा रहा है उसी को हम बोलते हैं डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल, है ना। ओवरऑल आउटपुट तो हमेशा बढ़ते ही जाएगा, पर सिर्फ एक केस में नहीं बढ़ेगा, और वो है जब आप ये रीजन में काम करते हैं, नेगेटिव रिटर्न्स टू स्केल। इसका मतलब क्या है, कंपनी ये एट्थ वाला जो लेबर है वो लास्ट होगा, उसके बाद कंपनी लेबर एम्प्लॉय नहीं करेगी, क्योंकि उसके बाद आउटपुट बढ़ने के बजाय कम हो रहा है, है ना। यहाँ पे बढ़ तो रहा है बट ये जो डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल वाला रीजन है उसमें बढ़ तो रहा है बट पहले जिस स्पीड से बढ़ रहा था उस स्पीड से नहीं बढ़ रहा है, बट एटलीस्ट आउटपुट बढ़ तो रहा है, है ना। बट ये एट्थ लेबर के बाद वो आउटपुट ओवरऑल कम हो रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे ग्राफ पे प्लॉट की गई है। पहले आपको कांस्टेंट रिटर्न्स टू स्केल मिला है, फिर इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल मिला है, फिर डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल मिला है और फिर नेगेटिव रिटर्न्स टू स्केल मिला है, ठीक है। तो इसलिए ये आउटपुट और लेबर के बीच का रिलेशन जो है वो ये रिटर्न्स टू स्केल की वजह से एक स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, बट कुछ इस तरीके से एस शेप्ड में होगा, ठीक है। तो यही था तुम्हारा Production Theory और production curve. Thank you for watching the video. Have a great day.